Hello friends, Jarvis Campus welcomes you all. आज हम बात करने वाले हैं ये जो रियल नंबर्स हमने पढ़े उसको क्या हम नंबर लाइन के ऊपर डिनोट कर सकते हैं? तो कि हाँ, कैसे करेंगे इसको? अगर हम मैं बोलूँ कि आप यहाँ पे रियल नंबर्स को न लेते हुए कोई नेचुरल नंबर दिया गया हो नंबर फाइव, उसको अगर आपको डिनोट करना है नंबर लाइन के ऊपर तब क्या करोगे? तो सबसे पहले आप बोलोगे कि यहाँ पे अगर इसको मेरे को डिनोट करना है तो पहले तो नंबर लाइन ले लूँगा, उसके ऊपर नंबर्स डिनोट किए हुए हैं तो उसके ऊपर हम फाइंड करेंगे नंबर फाइव कहाँ पे, और वहाँ पे बोल दूंगा कि भाई हमने नंबर फाइव यहाँ पे डिनोट कर दिया, राइट। तो सेम थिंग यहाँ पे हमें रियल नंबर दिया गया हो, कौन सा रियल नंबर? तो एक एग्जांपल ले लेते हैं टू पॉइंट सिक्स थ्री फोर, ये रियल नंबर है। तो आप बोलो मेरे को कि ये नंबर ये नंबर लाइन पे कहाँ आएगा? आप बोलोगे कि यहाँ पे टू दिख रहा है, यानी कि नियर बाय टू होगा नंबर लाइन के। तो यस राइट, ये जो नंबर है टू पॉइंट सिक्स थ्री फोर है, यानी कि टू और थ्री के बीच का नंबर है, राइट। तो अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो टू थ्री नंबर दिख रहा है उसके ऊपर मैग्नीफाइंग ग्लास रखते हैं और मैग्नीफाई करते हैं इसको। तो यहाँ पे टू और थ्री के बीच में कोई और नंबर दिख रहे हैं, तो क्या आप बोलोगे two point one, two point three, two point four, two point five number दिख रहे हैं, राइट। तो यहाँ पे ये कौन सा नंबर था हमारा टू पॉइंट सिक्स थ्री, यानी कि जहाँ पे टू पॉइंट सिक्स है वहाँ पे हम पॉइंट आउट करेंगे। फिर सिक्स तक नहीं रुकना है, टू पॉइंट सिक्स थ्री फोर है, यानी कि सिक्स थ्री फोर आ रहा है, यानी कि टू पॉइंट सिक्स और टू पॉइंट सेवन के बीच में आएगा ये नंबर। तो टू पॉइंट सिक्स और टू पॉइंट सेवन के बीच वाले जो भी नंबर है उनको हम मैग्नीफाइंग करेंगे फिर से एक बार। तो यहाँ पे आप देख पाओगे two point six one, six two, six three, six four ऐसा कुछ दिखेगा, राइट। तो यहाँ पे ये जो two point six three four number था, यानी कि टू पॉइंट सिक्स थ्री अभी यहाँ पे दिख पा रहा है आपको, तो यहाँ पे टू पॉइंट सिक्स थ्री जो है वहीं पे हमारा नंबर होगा। तो कि नहीं, अभी फोर बचा है, तो आप बोलोगे फिर से अभी क्या करेंगे, टू पॉइंट सिक्स थ्री और टू पॉइंट सिक्स फोर जो है उनको अभी मैग्नीफाइंग करेंगे। तो आप यहाँ पे जब उसको मैग्नीफाइंग करते हो तो आपको कुछ और नंबर दिखेंगे जहाँ पे पॉइंट के बाद में तीन डिजिट होंगे, जैसे कि two point six three one, two point six three two, two point six three four. तो आप बोलोगे ये आ गया हमारा टू पॉइंट सिक्स थ्री फोर, right. तो यहाँ पे हमने ये जो प्रोसेस किया वो क्या किया यहाँ पे, तो कि जो भी नंबर लाइन के ऊपर नियर बाय वाले नंबर थे उसके बाजू में पहले तो हमने मैग्नीफाइंग ग्लास लगाया और मैग्नीफाइंग करते करते ये टू पॉइंट सिक्स थ्री फोर जो है वो डिनोट कर दिया, राइट। तो यहाँ पे ये जो हमने प्रोसेस किया उसको क्या बोलते हैं, प्रोसेस ऑफ सक्सेसिव मैग्निफिकेशन। यानी कि यह अगर हमें बोला जाता है कि रियल नंबर से उनको हमें नंबर लाइन पे डिनोट करना है, तो इसी तरह से हमें क्या करना पड़ेगा, हर बार मैग्निफिकेशन करते हुए डिनोट करना पड़ेगा। अगर यहाँ पे एक और एग्जांपल लेता हूँ, हमें यहाँ पे बोला गया है टू पॉइंट फाइव सिक्स फोर एट, Two point five six four eight. और हमें बोला गया है डेसिमल पॉइंट के बाद में तीन डिजिट तक डिनोट करना है, तो ये फाइव सिक्स फोर एट चार डिजिट है two point five six four eight, पर हमें यहाँ पे डिनोट कहाँ तक करना है, टू पॉइंट फाइव सिक्स फोर तक ही डिनोट करना पड़ेगा, क्योंकि हमें बोला गया है तीन डिजिट तक ही, राइट। तो इसी तरह से कोई भी अगर एग्जाम्पल दिया गया हो और बोला जाए कि ये रियल नंबर है, उसको डिनोट करना है नंबर लाइन के ऊपर, तो आप कर पाओगे डिनोट। Thank you.